हेलो स्टूडेंट, आज हम डिस्कस करेंगे जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस पढ़ रहे थे उसमें ही रिप्रोडक्टिव चेंजेस की बात करेंगे। इससे पहले वाले दो हम जो लेक्चर पढ़े थे लास्ट वाले, उनमें अपने फिजियोलॉजिकल चेंजेस इन pregnancy चल रहा है, जिसमें अपन ने respiratory changes, cardiovascular changes, cutaneous changes अपन ने पहले पढ़ लिए थे, ठीक है। इसके बाद में अपन पढ़ रहे हैं आज जो है रिप्रोडक्टिव चेंजेस। यूट्रस रिप्रोडक्टिव में सबसे बड़ा चेंज किसमें आता है, तो अपन को पता है जो यूट्रस है उसमें सबसे बड़ा चेंज आता है, ठीक है। इसका वेट है वो सिक्सटी ग्राम अपन नॉर्मली देखते हैं, और जो इसका वेट है pregnancy में नाइन हंड्रेड से वन हंड्रेड ग्राम हो जाता है, ठीक है। जो लेंथ की बात करें तो लेंथ फाइव टाइम इंक्रीज हो जाती है, thirty seven point five centimetre normally होती है, ये बढ़ के थर्टी फाइव सेंटीमीटर हो जाती है, ठीक है। ये लेंथ एंड वेट की बात की कि विट्रो यूट्रस है उसमें pregnancy में ये चेंजेस आ जाते हैं। एंड हम बात करें कि जो ये यूट्रस है नॉर्मली इसके अंदर जो ब्लड सप्लाई है वो यूटेराइन आर्टरी करती है, ठीक है। बट जैसे ही ये क्या होता है कि यूट्रस प्रेग्नेंट होती है तो इसमें जो pregnancy में यूट्रस को जो ब्लड सप्लाई है वो किसके मतलब किसके द्वारा की जाती है, तो वो होता है uterine plus ovarian artery. Ovarian भी इसमें हेल्प करती है। एंड जो यूटेराइन आर्टरी है इसका क्या है, इसका डायमीटर क्या हो जाता है, इसका डायमीटर डबल हो जाता है, ओके। फिर हम बात करते हैं, अपन ने पढ़ा था कि यूट्रस है वो बारह वीक तक क्या रहता है, पेल्विक ऑर्गन, बारह वीक तक। और जैसे ही बारह वीक आते हैं तब क्या हो जाता है, ये एब्डोमिनल ऑर्गन बन जाता है, ऊपर चला जाता है, ठीक है। उसके बाद में अपन ने पढ़ा था कि जैसे डिलीवरी हो गई उसके टू वीक के बाद में वो वापस क्या हो जाता है, पेल्विक ऑर्गन बन जाता है, ठीक है। तो uterus become, uterus at twelve week become a abdominal organ, ठीक है। फिर क्या है कि uterus become an pelvic organ after two week after delivery. Uterus is pyriform shape, जो यूट्रस का शेप होता है वो पाइलीफॉर्म होता है। एंड यूट्रस की शेप देखिए कि किस वीक में कैसे कैसे इसकी जो शेप है वो चेंजेस होती है। तो जो सिक्स वीक यूट्रस है वो हेंस एग, जो मुर्गी के अंडा है उसके टाइप का जो यूट्रस देखने को मिलता है। एट वीक की बात करें तो अपन क्रिकेट बॉल या फिर टेनिस बॉल या अपन इसको ऑरेंज बॉल, ऑरेंज से बॉल भी बोल के यूट्रस पे बोल सकते हैं। इसके बाद में ट्वेल्व वीक की बात करें तो ये एक फीटल हेड या ग्लोबुलर इन शेप, ये क्वेश्चन आता है कि जो बारह वीक पे है या ग्लोबुलर शेप किस में मिल देखने को मिलता है, तो बारह वीक पे। ये सारे इनमें से क्वेश्चन आते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए।
इसके बाद में अपन बात करें कि जैसे अट्ठाईस वीक होता है तो जो यूट्रस है वो स्फेरिकल शेप का हो जाता है, ठीक है। जेक अब अपन बात करेंगे कि जो रिप्रोडक्टिव चेंजेस है इनमें क्या है कि कुछ चेंजेस आते हैं यूट्रस के अंदर, वेजाइना के अंदर, सर्विक्स के अंदर, तो वो साइन देखने को मिलती है। तो वो कौन कौन से साइन है वो देखते हैं। जेक्विमेर साइन, जेक्विमेर साइन क्या होता है कि ब्लूइश डिस्कलरेशन हो जाता है वेजाइन का। एक हम पढ़ेंगे कि एक होता है चेडविक एंड पहले ये अपीयर कब होता है तो ये एट्थ वीक पे अपन को देखने को मिलता है जेक्विमेर साइन। ब्लूइश डिस्कलरेशन होगा किसका, वेजाइना का। एक होता है Chadwick_sign. Chadwick_sign में क्या होता है, ब्लूइश डिस्कलरेशन होता है सर्विक्स का। कभी कभी इन दोनों को एक एक भी माना जाता है। एंड जो Chadwick_sign है वो ऑल्सो अपीयर होता है एट वीक के टाइम पे, ठीक है। ये था जेक्विमेर साइन। आगे हम साइन पढ़ते हैं तो आगे का साइन है ये जो अपन ने पढ़ा Jacquemier sign present at eighth week. Chadwick_sign की बात करें तो डिस्कलरेशन हो जाता है किसका, जो अपन बात कर रहे हैं सर्विक्स का, प्रेजेंट होता है एट्थ वीक पे। Jacquemier sign also known as, मैंने बताया कि इनको कभी कभी एक जैसा भी या फिर इसको ही अपन क्या बोल देते हैं, जेक्विमेर साइन को ही Chadwick_sign बोल देते हैं। आगे आता है osiendersign. इसमें क्या होता है, जो वेजाइना है उसके अंदर जो एक आर्टरी होता है स्पाइरल आर्टरी, उसका पल्सेशन होता है। स्पाइरल आर्टरी के कारण वेजाइना में पल्सेशन फील होना osiendersign बोलते हैं। अब तो इसके है pulsation feel into the vagina through lateral fornix. तो आप बोलोगे ये फर्निक्स या लेटरल फर्निक्स क्या होता है, जो स्पेस होता है वेजाइना एंड सर्विक्स का, ठीक है। जो वेजाइना वॉल एंड सर्विक्स, मतलब लिख देती हूँ vagina wall and cervix. Cervix दो होती है, एक्टो एंडो सर्विक्स। तो एक्टो सर्विक्स है उसके बीच का जो स्पेक्स स्पेस होता है उसको अपन बोलते हैं फर्निक्स। ये फर्निक्स फिर अलग अलग होते हैं, जो अपन बोलते हैं fornix lateral, middle, upper, lower fornix. तो इसमें ना osiendersign में जो लेटरल फर्निक्स है उसमें स्पाइरल आर्टरी है ना उसका पल्सेशन फील होता है, उसको अपन बोलते हैं osiendersign. ये भी एट्थ वीक पे सीन होता है, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करते हैं पिन piskaceksign की। piskaceksign में क्या होता है, इसमें नॉर्मली अपन देखते हैं कि जो यूट्रस है उसका जो ये इम्प्लांटेशन है जाइगोट का, ये अपर पार्ट पोस्टीरियर में होता है। बट अपन बात करें कि यदि ये लेटरल में हो जाए ठीक है, तो ये यूट्रस क्या हो जाएगा, एसिमेट्रिक हो जाएगा। हाँ, ये धीरे धीरे क्या हो जाएगा, अपने आप रिकवर हो जाएगा। ये नहीं है कि ये हमेशा ये एसिमेट्रिकल ही रहेगा, यह अपने आप रिकवर हो जाएगा। बट ये जो लेटरल वॉल पे इम्प्लांटेशन होने के कारण जो एसिमेट्रिकल इनलार्जमेंट होगा उसको अपन क्या बोलेंगे, पिस्केक साइन बोलेंगे। तो asymmetrical enlargement of uterus due to lateral implantation, ये ऑटोमेटिकली सिमेट्रिकल हो जाता है ट्वेल्व वीक ऑफ गेस्टेशन पे, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करते हैं गुडल साइन की। गुडल साइन इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, सो जो सर्विक्स होती है वो सॉफ्ट हो जाती है, ठीक है। Seen at six to ten week, जो सिक्स से टेन वीक है उस पर अपन को गुडल साइन देखने को मिलता है, ये आप छोड़ देना, ठीक है। Goodell sign six to eight week पे देखने को मिलता है। इसमें सर्विक्स है वो क्या होती है, सॉफ्ट होती है, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करते हैं कि जो सर्विक्स है वो नॉर्मली जो नॉन प्रेगनेंट होती है वुमेंस, उनमें कैसा देखने को मिलता है, टिप ऑफ नोज, जो नोज है उसके टिप के जैसा सर्विक्स होता है। और जैसे ही वो प्रेग्नेंट हो जाएगी तो लिप ऑफ माउथ, तो लिप कैसा होता है, सॉफ्ट होता है, तो ये सॉफ्टनिंग ऑफ सर्विक्स होती है गुडल साइन में। इसके बाद में अपन पढ़ते हैं हेगार साइन के बारे में। तो जो ये अपन ने देख लिया, हेगार साइन की बात करें तो इसमें क्या होता है, सॉफ्टनिंग होता है लोअर यूटेराइन सेगमेंट का, ठीक है। लोअर यूटेराइन सेगमेंट का क्या होता है, सॉफ्टनिंग होता है। उसमें क्या हो रहा था, उसमें हो रही थी सर्विक्स सॉफ्ट, इसमें लोअर यूटेराइन। इसमें क्यों होती है, क्योंकि जो बेबी है वो अपर पार्ट में है, इंटायर प्रोडक्ट कहाँ है, अपर पार्ट में है, तो जो लोअर सेगमेंट है वो क्या हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। ये सीन भी होता है एट टू टेन, दोनों एक ही है। अब इस इन दोनों में हमेशा क्वेश्चन आते हैं और कन्फ्यूजन करते हैं, तो आप हेगार साइन को याद रखने के लिए एल एच याद रखना, ठीक है। एल एच, एल मतलब lower uterine segment and H means Hegar sign में लोअर यूटेराइन सेगमेंट देखने को मिलता है। इसको अपन चेक कर सकते हैं बाई जो बाइन्यूअल एग्जामिनेशन है, मतलब दो हैंड से, ठीक है। ये आप रहने दो, ये छोड़ दो। Because of entire product in upper segment, ठीक है। जो प्रोडक्ट है वो कहाँ चला गया, ऊपर अपर सेगमेंट में चला गया, तो लेयर्स लोअर्स हो जो यूटेराइन सेगमेंट है वो क्या हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। इसके बाद में अपन बात करते हैं palmersign की। इसको भी बाई मैनुअल एग्जामिनेशन के द्वारा अपन मतलब चेक कर सकते हैं। और इसमें होता है क्या है, रिदमिक एंड रेगुलर। ये क्या है, रिदमिक है एंड रेगुलर। रेगुलर को याद रखना। यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन होते हैं, ये क्या होते हैं, पेनलेस होते हैं, not seen after. ये जैसे ये क्या होता है, ये चार से छः वीक के बीच में देखने को मिलते हैं। ये जैसे ही दस वीक हो जाएंगे ये क्या हो जाएंगे, सीन नहीं होंगे अपन को, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करते हैं Braxton Hicks contraction. Braxton Hicks contraction क्या होते हैं, ये ये जैसे ही ख़त्म होंगे ये चालू हो जाएंगे। ये सिक्स वीक से स्टार्ट हो जाते हैं, बट अपन को फील कब होते हैं?